तो अगर आपकी भी हाइट छोटी है आप लंबे दिखना चाहते हैं आप टोल दिखना चाहते हैं तो आज की वीडियो को एंड तक देखीगा स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा क्योंकि आज मैं आपके साथ कुछ ऐसी फेशन टिप सेर करने वाली हो जिससे आप दिख सकते हैं लंबे टॉल तो चलिए देद ना करते हुए शुरू करते हैं वीडियो सबसे पहले टिप नमर वन की बात करें तो अवोई बैगी अब उसके बजाएँ आपको फिटेड कलॉट्स पैनने हैं जितने आप ढले डाले पैनेंगे हैं उतने हैं और चोटी ृप फिटेड क्लॉट्स अब बात करते हैं क्या लंग लगी घी इन्स रहतीना उसे पहनना और करें वा इंग लंग पेंट्स एंड लोंग लेग इस पई पैंटेया उससे भी हाइट वह लंभी लीखेगी आप उसे सोट नहीं दिखेंगे उसके बजाय स कि अगर आप लंबी लेगी पैंटे से आपकी हाइट और चोटी लीखेगी तो आपको एंकल लेंद की पैंट या तो लेग इस फुरिंद तो इस two this is tip तो अगर आप Indian clothes भी wear कर रहे हैं तो आप उसमें प्लाजो को avoid कर सकते हैं, उसकी जगा आप पैंट कुर्ती paint पैंट पैंटेंगे तो आप और लंबे दीख सकते हैं, या तो आप jeans भी पैंट रहे हैं तो भी आप उसमें doll दीख सकते हैं, तो this is tip number 3, अब बात करते है tip number 4, avoid wearing low waist bottom, आपको हमेंसा high waist ही bottom को wear करना है, उससे भी आप लंबे दीख सकते हैं, अगर आप jeans भी पैंट रहे ना, तो high waist की jeans पैंटेंगे, जीतना आप bottom को low waist पैंटेंगे ना, उतनी आपकी height short दीखेगी, तो इस तरह से जब भी आप cloths wear करें, तो आपको high waist clothes ही wear करने हैं, उससे भ Talking about tip number 5, तो आपको ankle boots याने की ankle shoes wear नहीं करना है, आपको ankle length के shoes को avoid करना है, आप उसके वज़े नॉर्मल सेंडर पैं सकते हैं, नॉर्मल चपल पैं सकते हैं, उससे भी आपकी height जो है ना, तोल दीखती है, नॉर्मल सेंडर पैंने के नॉर्मल footwear पैंते हैं, उससे भी आपकी height जो है, वो काफी लंबी दीखती है, तो आपको avoid करना है ankle length boots, इस तरह के boots आपको नहीं पैंना है, इस तरह के shoes नहीं पैंना है, अब बात करते हैं tip number 6, avoid layering clothes, आपको layering clothes नहीं पैंना है, अगर आपकी height छोटी है ना, तो आप उसमें layering clothes पैंनेंगे, यानि कि अगर आप Indian कूर पैन रहे हैं, तो उसके उपर स्रग पैन लिया, ऐसे आप layer जितने लगाते जाएंगे ना, उतनी आपकी height छोटी दीखती है, अगर आप jeans top पैन रहे हैं, उसके उपर पी अगर आप layer पैनते हैं, तो उससे भी आपकी height छोटी दीखती है, तो अगर आप कूरती पैन रहे है नेक और हाई नेक अगर आपकी हैट छोटी है तो आपको हाई नेक या तो आपको स्क्वेर नेक की कपड़े नहीं पेंडने हैं उसके बजाए आपको वी नेक की कपड़े पेंडने हैं अगर आप वी नेक आउटफिट पेंडने हैं तो उससे भी काफी आपकी हैट लंबी द आपको monotone outfits ही select करने हैं उससे आप काफी लंबे दिख सकते हैं उसके बजाए double color के जो outfit रहते हैं उसमें आपकी height छोटी दिख सकते हैं तो आपको monotone यानि की आपको एक ही color के कपड़े पेंने हैं अगर आप black कुरती पेंने तो bottom भी black पेंने अगर आप white कुरती पेंने तो bottom इस तरह से आपको monotone के कपड़े पेंने तो उससे भी आपकी height काफी लंबी लगती है उसके बजाए कि आप double color के कपड़े पेंने उससे आपकी height छोटी दिखती है तो अगर आप jeans भी वेर कर रहे हैं तो black jeans के साथ black top white jeans के साथ white top उस तरह से आप वेर करेंगे तो आपकी height जो है वो लंबी दिखेंगे आप टोलर दिखेंगे तो इस इस तरह कि कपड़े आप पसंद करें अगर आप jeans top भी पेंगे ना तो उसमें भी आपकी height का भी लंबी लगेगी तो जब भी आप अपने लिए cloth सिलेक्ट करें तो आप उसमें वर्टिकल क्लोज सिलेक्ट कर सकत है उससे आप लंबे लग सकते हैं तो अब बात करते हैं tip number 10 wearing elbow sleeve आप जो कपड़े वेर कर रहे हैं उसकी sleeve यहाँ elbow तक होनी चाहिए उससे भी आपकी height लंबी दिखती है उसके बजाए आपके अगर full sleeve के कपड़े पहन लेंगे ना तो उसमें आपकी height छोटी दिख सकती है ज तरह से आपको elbow length की sleeve पहनने है उससे भी आप टोल दिख सकते हैं अब बात करते है tip number 11 अगर आप अनार्कली वेर कर रहे हैं गाउन या तो वनपीस वेर कर रहे हैं तो आपको एक ही tone का अनार्कली you know one piece वेर करना है उससे भी आप टोल दिख सकते हैं बजाए एक टू कलर का पहने, आपको अगर आप टू टोन में पहनेंगे ना तो उसे भी आपकी हैट छोटी दिख सकती है, कई आउटस्पीट्स कई अनारकली से रहते हैं जो बोटम के लेरिंग जो होता है उसका कलर डिफरेंट रहता है और अपर का कलर डिफरेंट रहता है तो वेसे कपड़े यी करने है उससे भी आपकी हैट छोटी दिखी है तो आप अनारकली गावन जो भी व्यर करते हैं वह वन टोन का होना चाहिए एकी कलर का होना चाहिए तो उसमें भी आपका ही टो डिख सकते हैं तो आप बात करते हैं, final last tip, tip number 12, अगर आप heels पहनते हैं तो आपको nude color की heels लिए select करनी है, उससे भी आप लंबे दिख सकते हैं, उससे आप तोल दिख सकते हैं, उसके बजाए कि आप colored heels पसंद करें, आप देख सकते हैं कि आप nude color की heels पहनेंगे ना तो उसमें आपकी height लंबी बजाए कि आप black color की heels पहने हो या तो आप white color की, वो क्या होता है, so off होता है, पता चलता है कि आपने इतनी heels पहनी हुई है, उसके बजाए आप nude color पहनते हैं, तो उससे आपकी height लंबी दिख सकते हैं, heels इतनी so नहीं होती है, तो आपको overt करनी है colored heels और आपको पहननी है nude color की heels, तो ये थी 12 tips for my beautiful sort hat girls, I hope ये वीडियो आपको जरूर से useful रही होगी, useful रहे हैं, तो इस वीडियो को जरूर से thumbs up दे दीजिए, और अपने group की सभी sort hats girls के साथ ये video share कर दीजिए, और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो चैनल को subscribe कर दीजिए, मिलते हैं, next वीड इंट्रेस्टिंग टोपिक के साथ तब तके लिए, बबाई and टेक केर